Hello dear students, you are mostly welcome on this channel MS Medico. आज का हमारा टॉपिक है डीएनए की संरचना, Structure Of DNA. इस टॉपिक से रिलेटेड सारी जानकारी आज इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे। वीडियो को एंड तक देखना। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके अंदर सबसे पहले आपको स्क्रीन पर दिया गया है खोज के बारे में। डीएनए की खोज फ्रेडरिक मिशर ने 1869 के अंदर की थी और इसको न्यूक्लिन नाम दिया था। डीएनए का पूरा नाम होता है डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड, इसलिए इसको डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड भी कहा जाता है। ये एक मॉलिक्यूल यानी यह एक अणु होता है जो कि एक जीवित कोशिकाओं के अंदर, क्रोमोसोम के अंदर पाए जाते हैं। डीएनए मॉलिक्यूल की रचना यानी इसकी जो स्ट्रक्चर, इसकी जो संरचना होती है वो एक घुमावदार सीढ़ी की तरह होती है। डीएनए एक जेनेटिक गुण होता है यानी एक अनुवांशिक गुण होता है जो जीवित प्राणी के विकास, प्रजनन, वृद्धि व कार्य के लिए निर्देश देते हैं। ये आपके वंशज को बढ़ाता है। इसके साथ ही ये निर्देश की हर कोशिकाओं के अंदर पाए जाते हैं जो माता से पिता और उनके बच्चों तक जाते हैं। ठीक है, फिर नेक्स्ट देखते हैं मॉरिस विल्किंस तथा रोसलिन फ्रैंकलिन, ये दो वैज्ञानिक हैं जिन्होंने क्रिस्टेलोग्राफ दिया था डीएनए का। उनके क्रिस्टेलोग्राफ के आधार पर ही दो वैज्ञानिक और है, जेम्स वॉटसन व फ्रांसिस क्रिक। इन्होंने सन उन्नीस सौ तिरपन के अंदर डीएनए की संरचना का द्विकुंडलनी नमूना दिया था, जिसके लिए उन्हें उन्नीस सौ बासठ के अंदर नोबेल पुरस्कार भी मिला था। इन दोनों वैज्ञानिकों के नाम पर ही डीएनए की संरचना का नाम दिया गया था। फिर हम देखते हैं डीएनए न्यूक्लियोटाइड नामक अणुओं का बना होता है। न्यूक्लियोटाइड मॉलिक्यूल्स का बना होता है डीएनए। प्रत्येक न्यूक्लियोटाइड एक फॉस्फेट अणु और उनके ग्रुप से शर्करा व नाइट्रोजन के बॉन्ड से बने होते हैं। चार प्रकार के नाइट्रोजन बेस इस प्रकार हैं: A G C T, adenine, thymine, guanine और साइटोसिन। ये हो गए चार प्रकार के नाइट्रोजन बेस। डीएनए जो न्यूक्लियोटाइड अणु है वो प्रत्येक न्यूक्लियोटाइड से एक फॉस्फेट ग्रुप, एक शुगर ग्रुप और एक नाइट्रोजन ग्रुप से जुड़ा हुआ रहता है। अब देखते हैं द्विकुंडली नमूना जो कुछ इस प्रकार से है। डीएनए दो पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं का बना होता है। दोनों श्रृंखलाएं सर्पिलाकार व दक्षिणावर्ती कुंडलित होती है। डीएनए जो है वो पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं का बना होता है तथा इसकी जो श्रृंखलाएं होती है वो द्विकुंडलित होती है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये डीएनए की इमेज आपको स्क्रीन पर दिखाई गई है। फिर हम नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट दिया गया है डीएनए का आधार यानी इसको बैकबोन बोलते हैं, जो कि शर्करा फॉस्फेट का बना होता है, जबकि पद जिसको स्टेप बोला जाता है वो नाइट्रोजनी क्षारयुग्मकों का बना होता है। फिर सेकंड है दोनों पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं परस्पर प्रति समानांतर यानी विपरीत होती है। जैसे कि अगर पहली श्रृंखला फाइव डैश थ्री है तो दूसरी श्रृंखला होगी थ्री डैश फाइव। ओके, फिर नेक्स्ट है कुंडली का पिच, यानी एक घुमाव की लंबाई बोल सकते हैं, वो होती है 3.4 नैनोमीटर, जिसमें 10 सार युग्म होते हैं। अतः दो क्रमागत खड़े सार युग्मकों के बीच की दूरी होती है 0.34 नैनोमीटर। फिर नेक्स्ट है दोनों श्रृंखलाओं के नाइट्रोजनी सार परस्पर हाइड्रोजन बंधों द्वारा जुड़े हुए होते हैं। दो श्रृंखलाएं हैं, दोनों के बीच के जो नाइट्रोजनी सार होते हैं वो एक दूसरे से हाइड्रोजन बॉन्ड बनाकर जुड़े हुए रहते हैं। समझ में आ गया। फिर नेक्स्ट देखते हैं, एक श्रृंखला का ए, ए का मतलब है एडिनिन, दूसरी श्रृंखला के टी, इसका मतलब होता है थाइमिन। एक श्रृंखला का ए दूसरी श्रृंखला के टी से दो हाइड्रोजन बंधों द्वारा, जबकि गुआनिन साइटोसिन से तीन हाइड्रोजन बंधों द्वारा जुड़े होते हैं। अर्थात हम ये कह सकते हैं कि प्यूरिन के विपरीत पिरिमिडिन होता है। ठीक है, हमने चार वर्ड पढ़े हैं, चार नाम देखे थे, ए, जी और सी, टी। ए का मतलब एडिनिन, टी का मतलब थाइमिन, जी का मतलब ग्वानिन और साइटोसिन। फिर नेक्स्ट टॉपिक फाइव नंबर पर आपको हेडिंग दी हुई है जिसके अंदर लिखा हुआ है दो श्रृंखलाओं के बीच की दूरी, यानी हम कह सकते हैं डीएनए अणु का व्यास, व्यास को बोलते हैं डायमीटर, वो होता है 20 एंगस्ट्रॉन, तथा इसके जो खड़ी लंबाई है वो 30 एंगस्ट्रॉन 34 मानी जाती है। अब हम देखेंगे डीएनए की संरचना, Structure Of DNA. डीएनए किस प्रकार से होता है वो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिसके वन साइड में आपको न्यूक्लियोटाइड दिए गए हैं। इसके अलावा अलग अलग कलर है वो आपको नीचे एक कोष्टक बनाकर दिया हुआ है जिसमें एडिनिन, थाइमिन, ग्वानिन और साइटोसिन ये नाम लिखे हुए हैं। इसके अलावा ये किस प्रकार से हाइड्रोजन बॉन्ड बनाकर जुड़े हुए होते हैं। उसके बाद में दिया हुआ हेलिक्स। हेलिक्स का मतलब आपको कुंडली से यहाँ पर है, कुंडली से इसका मतलब दिया गया है हेलिक्स। ठीक है, फिर नेक्स्ट स्ट्रक्चर के अंदर आप देख सकते हैं एक में थ्री डेज फाइव डेज ऊपर से नीचे की ओर, जो कि दूसरा इसके विपरीत है फाइव डेज से थ्री डेज। बीस एंगस्ट्रॉन इनका व्यास दिखाया गया है, बीच की दूरी दिखाई गई है। इसके बाद में एक स्पेशल पॉइंट दिया गया है, स्क्रीन पर लिखा हुआ है एसपी। डीएनए के दोनों रज्जुक एक दूसरे के पूरक होते हैं, यानी एक का बेस सीक्वेंस यानी एक का जो अनुक्रम होता है वो अगर हमको पता है तो हम दूसरे का निकाल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया गया है जिसके अंदर लिखा हुआ है five dash A G C T three dash, इसका पूरक रज्जुक क्या होगा वो हमें पता करना है। आप कमेंट करके बताइए कि इसका पूरक रज्जुक होगा क्या, आप खुद निकाल सकते हैं। इसका विपरीत यानी इसका उल्टा होगा, मैं आपको स्क्रीन पर लिख कर दे रहा हूँ three dash T C G A five dash, ये इसका उल्टा होगा। ओके, ये था आज का हमारा टॉपिक। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन या नेक्स्ट वीडियो सजेशन हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, साथ ही वीडियो को शेयर ज़रूर करें। ऐसी और वीडियोज़ के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। ठीक है, thank you so much for watching this video. Thank you.